हेलो गाइस तो IGNOU ने जनवरी 2024 सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल ओपन कर दिया है। बहुत सारे विद्यार्थियों के लिए री रजिस्ट्रेशन ये जो नाम है काफी नया होगा, जो नए एनरोल्ड विद्यार्थी होंगे उनके लिए। ये री रजिस्ट्रेशन क्या होता है, कौन से विद्यार्थी एलिजिबल है, कौन से प्रोग्राम के विद्यार्थी एलिजिबल हैं, कैसे करना होता है, सारी चीजें बताऊंगा, क्योंकि ये कंपलसरी एक्टिविटी है, इस ये सभी विद्यार्थियों को करना होता है। अगर आप इसको मिस करते हैं, कॉन्स पहले ही सुन लीजिए, इससे आपका सीधा सिक्स मंथ का नुकसान होता है, सेशन भी चेंज होता है। तो ध्यान रखिए, काफी इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है, कंपलसरी एक्टिविटी है जो आपको करनी होती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको पूरा डिटेल में समझाते हैं कैसे आपको इसको करना है। IGNOU Re-registration January 2024 Session. Re-registration होता क्या है? री रजिस्ट्रेशन बेसिकली होता है कि आप किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेते हैं, मास्टर, बैचलर, डिप्लोमा, जिसमें नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए री रजिस्ट्रेशन किया जाता है। फ्रेश एडमिशन आप फर्स्ट ईयर में लेते हैं, सभी फर्स्ट सेमेस्टर सभी प्रोग्राम में लेते हैं। नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए IGNOU में री रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन किया जाता है, जो कि फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम से पहले ही आपको करना होता है। और ये एक कंपलसरी एक्टिविटी है जो हर एक स्टूडेंट्स को करना होता है जो इन सभी प्रोग्राम्स में एडमिशन लेते हैं। तो ये पहला क्वेश्चन यही रहता है, कौन कौन से विद्यार्थियों को री रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो मास्टर में ये सारे प्रोग्राम है एक्सेप्ट एमएलआईएस, बैचलर में करना होता है एक्सेप्ट बीएलआईएस। तो ये सारे प्रोग्राम जो मास्टर डिग्री के हैं, बैचलर डिग्री के हैं, बाकी एक्सेप्ट बीएलआईएस एमएलआईएस के वो सभी करना होता है। पीजी डिप्लोमा में मैनेजमेंट में आपको नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है, नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए। बाकी जो सर्टिफिकेट प्रोग्राम है उनमें री रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, तो वो स्टूडेंट परेशान नहीं होंगे री रजिस्ट्रेशन के लिए। तो पोर्टल लाइव कर दिया गया है, उसमें क्या लास्ट डेट है, कब कैसा क्या करना होता है, बाकी लास्ट में बताऊंगा। लेकिन अभी ये समझना जरूरी है कि सारी चीजें कैसे होती हैं, ठीक है। तो एलिजिबल विद्यार्थी के बारे में समझ लेते हैं, कौन से विद्यार्थी अभी जनवरी 2024 सेशन में जो री रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हुआ, कौन से विद्यार्थी एलिजिबल हैं। जो विद्यार्थी जनवरी 2023 सेशन में ईयरली प्रोग्राम में एडमिशन लिए, जैसे कि मास्टर बैचलर का जो भी ईयरली प्रोग्राम है, आपने जिस भी बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री में एडमिशन लिया है आपने जनवरी 2023 सेशन में, अभी ईयरली प्रोग्राम्स की बात हो रही है, वो सारे विद्यार्थी अभी जो पोर्टल लाइव किया गया है उसमें एलिजिबल है अपना नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट सेमेस्टर में जाने के लिए। बहुत सारे विद्यार्थी ये पूछेंगे कि अभी तो मैंने एग्जाम ही नहीं दिया है, अभी एग्जाम चल ही रहा है तो फर्स्ट ईयर का, तो कैसे सेकेंड ईयर में रजिस्ट्रेशन कर लें। तो भाई साहब करना होता है, ये कंपलसरी एक्टिविटी, अगर नहीं करोगे, जो कि मैं पहले ही बताया हूं, सिक्स मंथ का लॉस होगा, सीधा प्रोग्राम आपका सिक्स मंथ बढ़ जाएगा। या फिर आपने जनवरी 2023 सेशन में एडमिशन लिया वो सारे विद्यार्थी, या इससे पहले आपने एडमिशन लिया हो, किसी भी कारणवश आपने री रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, जो मैं पहले से बताता रहा हूं, अगर सिक्स मंथ का वन ईयर का जो लॉस होता है वो बता रहा हूं, अगर किसी कारणवश छूट गया है तो अभी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अगर आपका मिस हो गया है तो आप कर सकते हैं, जुलाई वाला भी मिस हो गया, जनवरी वाला भी मिस हो गया है, तो अभी करंट जो चल रहा है उसमें आप री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ ही साथ जो सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी बता दूं, जो जुलाई तेईस सेशन भाई रिसेंट सेशन जो पास हुआ है उसमें जो बहुत सारे विद्यार्थी एडमिशन लिए हैं, बीसीए, एमसीए, जो एमबीए प्रोग्राम है, ये सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम है काफी सारे, उसमें अगर एडमिशन लिए हैं तो हर सिक्स मंथ में उनको री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। तो आपका ये जुलाई सेशन था, तो अब जनवरी 2024 सेशन का जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन हुआ है, इसमें आपको नेक्स्ट सेमेस्टर में आपका फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम से पहले री रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। बहुत सारे विद्यार्थी फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम नहीं दे पाते तो सेकंड सेमेस्टर का के साथ भी एग्जाम दे सकते हैं। एग्जाम से पहले चाहे एग्जाम फॉर्म भरे हो या ना भरे हो, एग्जाम दिए हो नहीं दो, टाइमली अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं तो टाइमली एग्जाम नहीं दे पाएंगे, क्योंकि ये कंपलसरी एक्टिविटी है। अगर जुलाई 2023 सेशन में किसी कारणवश नहीं कर पाए या फिर इससे पहले का है छूट गया, किसी कारणवश नहीं कर पाए हैं, जो भी एक्टिविटी आपसे छूटी हुई है वह एक, एक दो बार चांस मिलता ही है जब तक आपकी वैलिडिटी रहती है। तो आप टाइमली नहीं करेंगे तो वैलिडिटी तो रहेगी, लेकिन टाइम ड्यूरेशन आगे बढ़ता जाएगा, अटेम्प्ट कम होते जाएंगे। ध्यान रखना, वो सारी एक्टिविटी कर सकते हैं। किस पोर्टल पे करना है, स्टूडेंट पोर्टल का आपने नाम सुना होगा, एक डिटेल वीडियो भी बनाया रखा है, उसको करना होगा। जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल आप ओपन करोगे यही रिडायरेक्ट हो जाता है, इसी पेज पे इस तरीके से पेज दिखता है। अब आप में से बहुत सारे विद्यार्थी जो नए होंगे, वो नए वाले विद्यार्थियों के लिए बताऊं कि ये जो स्टूडेंट पोर्टल है इस पे आपको रजिस्ट्रेशन करना कंपलसरी है। इसी से आप नेक्स्ट ईयर में री रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। ये भी ध्यान रखिएगा आप लोग, ये भी कंपलसरी है इस पे रजिस्ट्रेशन करना आपका। तो स्टूडेंट पोर्टल पे आएंगे आप, पहली बार अगर आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो एक पेज ओपन होगा जिसमें आपका एनरोलमेंट नंबर और आपका प्रोग्राम, आपका नाम, एज पर रजिस्ट्रेशन डिटेल पूछेगा, उसको फिलअप करना है। कैप्चा कोड डाल के सबमिट करेंगे तो आपके एक रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालेंगे, एनरोलमेंट नंबर डालेंगे, जो यूजर नेम रहेगा उसमें यूजर नेम में हमेशा एनरोलमेंट नंबर उस समय रजिस्ट्रेशन के दौरान भी डालना रहेगा आपको, ठीक है। अपना फिर पासवर्ड जो भी बनाना होगा उसको आप बना लीजिएगा। बनाने के बाद आप जो है सबमिट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इस पोर्टल पे लॉगिन करके फॉर्म भरना है आपको। यहाँ पर री रजिस्ट्रेशन बटन मिल जाएगा जिसमें आपको मेंशन किया रहेगा कुछ सब्जेक्ट सेलेक्ट करने होते हैं, कुछ प्रोग्राम में सेलेक्ट करने होते हैं जो इलेक्टिव टाइप के होते हैं, बाकी जो कंपलसरी इलेक्टिव ऑलरेडी कोर हैं वो ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेंगे। कुछ सेलेक्ट करने होते हैं जिसमें से आपको चूज करके सबमिट करना होता है। एक चीज का विशेषकर ध्यान रखिएगा, जब आप पेमेंट करने से पहले स्टडी मटेरियल किस माध्यम से चाहते हैं, बहुत सारे विद्यार्थी एडमिशन लेने के दौरान वहां पे डिजिटल मटेरियल ऑप्ट कर लेते हैं, बाद में फिर उनको फॉर्म भर के hard copy material, printed material लेना पड़ता है। तो इस समय जो पहली बार अगर डिजिटल मटेरियल ऑप्ट कर लिए हैं तो नेक्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करते वक्त प्रिंटेड मटेरियल ऑप्ट कर सकते हैं। इसमें ऑप्शन आता है तो उसको आप प्रिंटेड मटेरियल चूज कर सकते हैं, या डिजिटल मटेरियल चाहते हैं तो डिजिटल मटेरियल चूज कर सकते हैं। इसमें आपको 15% का ऑफ मिलेगा अगर आप प्रोग्राम फीस में जो आपका उसमें 15% 15% का ऑफ मिलेगा आपका। लेकिन ये जो है वर्थ इट नहीं होता है। आप ऑनलाइन जो बहुत फ्लेक्सिबल ऑनलाइन पढ़ने में उनके लिए होता है। अगर आप प्रिंटेड मटेरियल चाहते हैं तो आप प्रिंटेड मटेरियल चूज कर सकते हैं। अब यहाँ तक कोई दिक्कत है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि स्मूथली अपने प्रोग्राम को कंप्लीट कर सके।
अब आगे चलते हैं, लास्ट डेट वगैरह की बात करते हैं। IGNOU की मेन पेज पे आने के बाद आप रजिस्टर ऑनलाइन पे जाएंगे। रजिस्टर ऑनलाइन पे जाने के बाद आपको री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पे कहीं पे अभी दिखेगा नहीं, अपडेट हो जाएगा हालांकि। तो रजिस्टर ऑनलाइन पे क्लिक करके री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करिएगा, ये पेज ओपन हो जाएगा। आज डेट है फिफ्थ दिसंबर, आज ही की डेट से पोर्टल लाइव किया गया है। Facebook, Twitter, इंस्टा फेस सब जगह पे मैंने शेयर कर दिया था इसे। आप अगर चैनल पे बने होंगे तो आपको पता चल गया होगा। WhatsApp Channel पे जो है आपके Telegram Channel पे सब जगह मैंने शेयर कर दिया है। तो पांच दिसंबर से स्टार्ट हो गया, उनतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक चलने वाला है विदाउट लेट फीस। इसमें लेट फाइन भी लगती है, हालांकि ये डेट एक्सटेंड होती है, जब जब एक्सटेंड होती रहेगी मैं आपको बताता रहूंगा। ये काफी चलेगी, कम से कम जो है मार्च तक तो चलेगी ही चलेगी, हो सकता है आगे भी बढ़ जाए लेकिन मार्च तक तो कम से कम रहेगा रहेगा। तो आप कर सकते हैं, लेकिन टाइमली करेंगे तो आपको ही आसानी रहेगा। यहाँ पे आना है, नीचे यहाँ पे I have read this understand करके क्लिक करना है, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। फर्स्ट टाइम के लिए ऑलरेडी मैंने बता दिया है, जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है लॉग इन करके यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, पेमेंट करेंगे। पेमेंट किसी भी कार्ड से कर सकते हैं, debit, credit card, net banking के थ्रू। आप कोई सवाल है कमेंट बॉक्स में लिखिए। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियोज आपको हमारे चैनल पर मिलती रहती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।